Welcome to this new lesson. तो हमने पिछले लेसन में काफ़ी क्वेश्चन डिस्कस कर लिए थे, थोड़े से क्वेश्चन रह गए हैं, वो इस लेसन में डिस्कस कर लेंगे, ठीक है। तो बाय चांस वो वीडियो एकदम से क्लोज हो गया, तो इसमें हम कंटिन्यू करेंगे। साइंटिफिक सोसाइटी किसने बनाई थी? तो ध्यान रखना सैयद अहमद खान, सर सैयद अहमद खान जो थे इन्होंने बनाई थी। इन ये चाहते थे कि मुस्लिम जो धर्म है उसमें भी रिफॉर्म्स आए, जो नई नई वेस्टर्न जो अच्छी प्रैक्टिसेस हैं साइंस की वो उसको अपनाए। साइंटिफिक सोसाइटी में एक्चुअली अलीगढ़ में बनी थी और साइंटिफिक बुक्स का ट्रांसलेशन किया जाता था जो इंग्लिश की थी उर्दू और हिंदी में। कौन से मुग़ल किंग ने राजा राम मोहन राय को अपना दूत बना के लंदन भेजा था 1830 में? अकबर टू ने। और इन्होंने ही जो है राजा राम मोहन राय को राजा की उपाधि दी थी। स्वामी विवेकानंद को स्वामी किसने कहा था? स्वामी विवेकानंद जो उनका नाम था नरेंद्र दत्त नाम था, बाद में वो बाद में स्वामी हो गए। तो एक खेतरी के राजा थे, उन्होंने उनको वो उपाधि दी थी। कुछ स्टेटमेंट हैं, हमको इसमें से करेक्ट बताना है कि ब्रह्मो समाज सपोर्टेड मोनोथिज्म, बिल्कुल सही है कि वो एक ईश्वरवाद में विश्वास रखता था। Arya Samaj contributed for the development of education, yes. Swami Vivekananda founded Ramakrishna Mission, yes, 1897 में बनाया था, तो ऑल आर ट्रू। इसमें से ये पूछा है इस क्वेश्चन में कि ब्रह्म समाज, रामकृष्ण मिशन और आर्य समाज में कॉमन क्या है। None of this three had a political mission but they helped to develop the spirit of patriotism. अगला देखते हैं, all the three originated from Bengal, तो ये तो गलत है क्योंकि आर्य समाज जो था वो बॉम्बे में बना था। Founders of all the three were educated in England, no sir. Founders of all the three took active part in politics, तो क्या पॉलिटिक्स में थे क्या तीनों? नो सर। तो बचता है ए, ठीक है, कि तीनों ने पॉलिटिकल मिशन नहीं था लेकिन एक राष्ट्रवाद की भावना उन्होंने ज़रूर जगाई थी। प्रार्थना समाज के फाउंडर कौन है? आत्माराम पांडुरंग, 1867 में बना था। इसके साथ महादेव गोविंद रानाडे भी एसोसिएटेड थे। अगला क्वेश्चन है आपका कि अकाली मूवमेंट कब शुरू हुआ? तो ध्यान रखना अकाली मूवमेंट जो शुरू हुआ था आपका वो हुआ था 1921 में। कि ये जो गुरुद्वारे में महंत होते थे इनकी कुछ मोनोपोली थी, गलत करते थे, इनके अगेंस्ट में हुआ था। फिर सिख गुरुद्वारा एक्ट भी आया था जो आज भी प्रैक्टिस में है 1922 में, ठीक है। यंग बंगाल मूवमेंट के पीछे इंस्पिरेशन कौन था? 1824 में आया था हेनरी विवियन डेरोजियो, ठीक है। राजा राम मोहन राय के बहुत क्लोज थे ये डेरोजियो, डेविड हेयर और आपके राजा राम मोहन राय तीनों बहुत क्लोज थे। तो डेविड हेयर के बारे में मैंने पढ़ा है कि ये एक वॉच मेकर थे, घड़ी बनाते थे, इनकी दुकान थी, वहाँ पे इनकी मुलाकात हुई थी राजा राम मोहन राय से, ठीक है। Father of modern India Raja Ram Mohan Roy, ठीक है। एकेडमिक एसोसिएशन किसने बनाई थी? हेनरी विवियन डेरोजियो, कलकत्ता में बनाई थी।
Who initiated regeneration of Indian Muslims in the nineteen century? तो 19वीं शताब्दी में सैयद अहमद खान ने जो है मुस्लिम्स की रीजनरेशन, जैसे राजा राम मोहन राय ने हिंदूज में किया, वैसे ही सैयद अहमद खान ने मुस्लिम्स के लिए किया, ठीक है। हुआ तित्तू मीर, ध्यान रखो तित्तू मीर जो थे ना आपके, ये वहाबी मूवमेंट से एसोसिएटेड थे। ये लेट, ये, ये एक मुस्लिम रिफॉर्मिस्ट मूवमेंट था, वहाबी मूवमेंट। इस, इसमें एक नाम और जुड़ा हुआ है, सैयद अहमद बरेलवी का। सैयद अहमद बरेलवी के स्टूडेंट थे तित्तू मीर, तो ये भी वहाबी मूवमेंट से ही एसोसिएटेड थे। फेबियनिज्म के जो सपोर्टर कौन, कौन थी? एनी बेसेंट थी। फेबियनिज्म क्या होता है कि डेमोक्रेसी के प्रिंसिपल, मतलब लोग सरकार को चुने तो रिफॉर्मिस्ट एजेंडा, मतलब ऐसा ना हो कि जैसे, जैसे मान के चलो किसी राजा का शासन है तो वहाँ पे जनता विद्रोह कर दे, विद्रोह कर दे मतलब लड़ाइयाँ वायलेंट हो जाए, तो वो नहीं है। फेबियनिज्म का मतलब है कि लोगों की सरकार होनी चाहिए लेकिन रिफॉर्म से धीरे धीरे। कुछ क्वेश्चन ये स्टेटमेंट दिए हैं, करेक्ट बताने हैं कि Ishwar Chandra Vidyasagar founded the Bethune school at Calcutta with the main aim of encouraging education for women. तो ध्यान रखना 1840 से 50 के बीच में महिला एजुकेशन के लिए काफ़ी काम हुए हैं, उन्हीं में से एक था बेथूने स्कूल। तो एक्चुअली बेथूने स्कूल सर बेथूने ने बनाया था, लेकिन ईश्वरचंद विद्यासागर भी उससे एसोसिएटेड थे, तो इसलिए उनको भी फाउंडर कहा जाता है। तो secretary of Bethune school, school थे, तो हम इस स्टेटमेंट को करेक्ट मानते हैं, ठीक है। बंकिम चंद्र चट्टोपाध्याय, अगला स्टेटमेंट है कि वो पहले ग्रेजुएट थे कलकत्ता यूनिवर्सिटी के, सही बात है। केशव चंद्र सेन ने सती के खिलाफ लड़ाई लड़ी थी, नो, केशव चंद्र सेन ने ऐसा नहीं किया था, वो एसोसिएटेड थे ब्रह्म समाज से, दूसरे रिफॉर्म्स के साथ एसोसिएटेड थे। ये राजा राम मोहन राय सती से एसोसिएटेड थे, तो आंसर होगा A and B. Som Prakash newspaper किसने शुरू किया था? ईश्वरचंद विद्यासागर ने, answer is B. Who among the following wrote the book Bahu Vivah? तो आंसर है ईश्वरचंद विद्यासागर, बहुत काम किए इन्होंने। अगला क्वेश्चन है आपका कि डेविड हेयर और अलेक्जेंडर डफ के साथ मिलके हिंदू कॉलेज कलकत्ता में किसने बनाया था? तो ध्यान रखना उसका आंसर है Raja Ram Mohan Roy in the year 1817। देखो एक इंडियन फ्रीडम स्ट्रगल, ये बहुत आईएमपी क्वेश्चन है कि जैसे इंडियन नेशनल कांग्रेस है 1885 में बनी, एक इंडियन सोशल कॉन्फ्रेंस भी बनी थी 1887 में, जिसके लीडर थे जो किसने बनाई थी, महादेव गोविंद रानाडे और राव ने बनाई थी, और पहला सेशन जिसका मद्रास में हुआ था। तो क्यों बनी थी? तो देखना इसका रीज़न है कि Indian National Congress did not want to include social reforms in its deliberation and decide to form a separate body for such a purpose.
Indian National Congress political front पे काम करती थी, मतलब कैसे उसमें रिफॉर्म हो, इंडियंस का पार्टिसिपेशन कैसे बढ़े, तो वो चाहते थे कि सोशल रिफॉर्म्स के लिए एक अलग बॉडी बने, तो इसलिए क्या बनी इंडियन सोशल कॉन्फ्रेंस 1870 87 में, ठीक है। ब्रह्म समाज के रिगार्डिंग कौन सा स्टेटमेंट करेक्ट है? It oppose idolatry, yes sir. ये it denied the need for priestly caste for interpreting the religious text, मतलब ये जो पुजारी होते थे उनकी जो एक डोमिनेशन थी उसको डिनाई करता था, सही बात है। It popularise the doctrine that Vedas are infallible, ये जो स्टेटमेंट है ये वेद, आर्य समाज से रिलेटेड है कि जिसने कहा था गो बैक टू वेदास, तो आंसर होगा इसका 1 एंड 2। तो ये हमारे क्वेश्चंस खत्म हो गए friends. Okay, thank you so much. Please आपका फीडबैक दें, आपका फीडबैक नहीं मिलता है, बहुत कम मिलते हैं, तो हम हमारी टीम को बहुत मोटिवेशन मिलेगा और हमें पता भी लगेगा कि हमारी क्या कमियां हैं, क्या चीज़ आपको पसंद आ रही है। Thank you so much.